हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। आज मैं आपको बताऊंगा कि power workout को कैसे करना है और वो भी बिना इक्विपमेंट्स के। जैसे कि हम जानते हैं स्पोर्ट्स फील्ड में power workout का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। Power workout का मतलब आपके बॉडी में कट्स या शेप से नहीं है, बल्कि power workout से आपके बॉडी में पावर और स्ट्रेंथ आ जाता है, जिससे आप मैच के टाइम पावरफुल हिट और पावरफुल स्मैश मार सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, इसमें किसी इक्विपमेंट का यूज़ नहीं होगा, जिस वजह से आप इसको घर में, स्पोर्ट्स फील्ड में या जिम में भी अप्लाई कर सकते हैं। अब बस आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि power workout करने से पहले आपको थोड़ा सा प्री वार्म अप ज़रूर करना है। और दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो उस रेड वाले बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आने वाले बेल आइकन को दबाइए ताकि कोई भी न्यू वीडियो आते ही आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे jumping jack से। Jumping jack से आपकी बॉडी पूरी तरीके से वार्म अप हो जाएगा। बस आपको इसको 20 टू 30 टाइम्स करना है। अब नेक्स्ट है squats. आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि squats करते टाइम आपका नीज आपके टोज से आगे ना जाए और आपका स्पाइन हल्का सा आगे की ओर बेंड हो। स्क्वाट से आपके थाइज और पेल्विस स्ट्रांग होता है। इसको 30 टू 50 टाइम्स तक करना है। नेक्स्ट है mount climbing. हैंड्स को स्ट्रेट रखते हुए आपको अपने राइट लेग को एक बार फ्रंट साइड और एक बार लेफ्ट लेग को फ्रंट साइड लाना है। Mount climbing से आपका कोर स्ट्रांग होता है। नेक्स्ट है crunches. लेग को स्टेबल रखते हुए आपको अपने अपर एब्डोमेन को नीज की ओर लाना है। Crunches से एब्डोमेन स्ट्रांग होता है। इस एक्सरसाइज को 30 टू 50 टाइम्स तक करना है। नेक्स्ट है wide arm push-ups. Legs और हैंड्स को स्टेबल रखते हुए आपको अपने अपर एब्डोमेन को एक बार डाउन और एक बार अप करना है। Wide arm पुशअप से आपका चेस्ट, आर्म्स और शोल्डर स्ट्रांग होता है। नेक्स्ट है stair jump. आपको वन और टू फीट के स्टेयर पर जंप करना है और उस पर से लैंड करना है। Stair jump से आपका लेग, आपके थाइज और आपका पेल्विस स्ट्रांग होता है।
नेक्स्ट है burpee. Squats पोजीशन में रहते हुए आपको एक स्ट्रेट जंप लेना है और लैंडिंग के बाद आपको एक पुशअप करना है। Burpee से पूरे बॉडी का वर्कआउट होता है। नेक्स्ट है trice-abs dips. आप किसी चेयर या स्टेयर के एजेस में इसको कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने हैंड्स को अपने हिप्स के साइड में रखना है और लेग्स को स्ट्रेट रखते हुए आपको अपने हिप्स को डाउन करना है जब तक कि आपके आर्म्स पैरेलल ना हो जाए। फिर आपको धीरे से अपने बॉडी को ऊपर उठाना है। इस एक्सरसाइज से आपके ट्राइसेप्स और शोल्डर स्ट्रांग होगा। नेक्स्ट है chin-ups. इसको आप किसी रॉड या पोल के सहायता से भी कर सकते हैं। बस आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि रॉड होल्ड करते टाइम आपका पाम आपके फेसिंग साइड पर हो। इससे आपका आर्म, आपके बाइसेप्स और आपके शोल्डर स्ट्रांग होते हैं। आपको कुछ चीज़ें ध्यान रखना है कि आपको इन एक्सरसाइजेस को हफ्ते में तीन से चार दिन से ज़्यादा नहीं करना है। एक्सरसाइजेस के रिपीटेशन को धीरे धीरे बढ़ाना है, जल्दी बढ़ाने की कोशिश बिल्कुल ना करें। और यदि आपके बॉडी पे कोई मेजर इंजरी हो तो इन एक्सरसाइजेस को अवॉइड करें। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट किसी इंटरेस्टिंग वीडियो पर। तब तक आप अपना ध्यान रखें।